आठवां दिन एथ डे कुछ महत्वपूर्ण सहायक क्रियाएँ। Some important helping verbs can could may might must ought to should would अब तक आपने तीनों कालों टेंसेस की क्रियाओं का अभ्यास किया है। वहाँ भी आपने सहायक क्रियाओं स्पेशल वर्ब्स अर्थात हेल्पिंग वर्ब्स का सहारा लिया था। चलिए, अब कुछ और सहायक क्रियाओं का अभ्यास करें। कैन और मे ये सहायक क्रियाएँ हैं। दोनों का अर्थ है सकना, पर इस सकना के अर्थों में भेद है, जिसे आप नीचे दिए गए वाक्यों में स्वयं समझ लेंगे। Could can का भूतकाल है, माइट have मे का भूतकाल है। कुड और वुड से वाक्य शुरू करने पर रिक्वेस्ट या आग्रह का भाव आता है। Can
Rajni, क्या तुम सितार बजा सकती हो?
can you play sitar?
Shashi, हाँ, मैं बांसुरी भी बजा सकती हूँ।
Yes, I can play the flute as well.
Rajni, क्या तुम मेरी पुस्तकें लौटा सकती हो?
Can you return my books?
Shashi, नहीं, मैं वे अभी नहीं लौटा सकती।
No, I can't return them yet.
Rajni, क्या तुम संस्कृत पढ़ सकती हो?
Can you read Sanskrit?
Shashi, हाँ।
Yes, I can. May.
छात्र, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ?
May I come in, sir?
अध्यापक, हाँ, आओ।
Teacher. Yes, you may.
क्या मैं बाल सभा में सम्मिलित हो सकता हूँ?
Student. May I attend Bal Sabha, sir?
अध्यापक, हाँ, बड़ी खुशी से।
Teacher. Yes, with great pleasure, of course.
छात्र, क्या मैं सुरेश के साथ जा सकता हूँ, सर?
Student. Sir, may I accompany Suresh?
अध्यापक, नहीं, तुम पहले अपना काम पूरा करो।
Teacher. No, you better finish your work first. Could.
Raju, क्या तुम ये काम अकेले कर सके?
Raju, could you do this work alone?
Suresh, नहीं, मैं इसे अकेला नहीं कर सका।
Suresh. No, I couldn't.
Raju, क्या वो समय पर तुम्हारी मदद कर सकी?
Raju. Could she help you in time?
Suresh, हाँ, कर सकी।
Yes, she could.
पृष्ठ 28।
राजू, क्या तुम मेरे लिए पानी ला सकते हो?
Could you bring me a glass of water?
Suresh, खुशी से।
With pleasure. Might, must, ought to, would, should.
शायद सोहन ने उसकी मदद की।
Sohan might have helped him.
शायद वो यहाँ आया होगा।
He might have come here.
मुझे उसके विवाह पर अवश्य जाना चाहिए।
I must attend his marriage.
मुझे दस बजे तक घर अवश्य पहुँच जाना चाहिए।
I must reach home by ten o'clock.
हमें अपने से छोटों से प्यार करना चाहिए।
We ought to love our youngers.
जरा ये चिट्ठी पोस्ट कर देंगे?
Would you post this letter, please?
तुम्हें कक्षा में अधिक नियमित रूप से जाना चाहिए।
You should attend the class more regularly. याद रखें, remember. 1A. Can I walk? A. May I walk? B. Can you do this job? B. May I do this job? C. Can you sing a song? C. May I sing a song? ऊपर दिए गए कैन वाले वाक्यों में शक्ति, समर्थता आदि भावों का बोध होता है और मे वाले वाक्यों से अनुमति, आज्ञा मांगने अथवा इच्छा आदि भाव प्रकट होते हैं। कैन आई वॉक का अर्थ है कि क्या मुझे चलने फिरने की शक्ति है। इसी तरह मे आई वॉक का मतलब इजाजत मांगने से है, क्या मैं सैर कर लूं? वैसे तो लोग कहीं-कहीं मे के अर्थ में कैन का प्रयोग करते हैं। यह बोलचाल में तो चलता है पर उचित नहीं है। टू, जैसा कि पहले भी बताया गया है, कुड और माइट शब्द कैन और मे के भूतकाल के रूप हैं। इसी तरह ऑट और शुड का प्रयोग कर्तव्य भाव करना चाहिए को प्रकट करने के लिए किया जाता है। इन शब्दों के अर्थ को वाक्यों में इनका प्रयोग करके अच्छी तरह समझ लेना चाहिए।
पृष्ठ उनतीस।